RTX 5060 क्या डिमांडें करी है इसकी और ये कितने विवाद हुए इस कार्ड पे। बाकी हाँ, जो कड़वा सच है, मल्टी फ्रेम जनरेशन सेंस नहीं बनता ना, बजट के अकॉर्डिंग होती है। ये आठ जीबी में अटके मैं अभी भी। लो भाई आ गया बजट मसाला RTX 5060। क्या डिमांडें करी है इसकी और ये कितने विवाद हुए इस कार्ड पे। पहले लॉन्च हो रहा था, लॉन्च से पहले आ गया था मेरे पास, मैं वीडियो देता तो मैं टाइम पे, इसके ड्राइवर नहीं मिले हमारे को, फिर ड्राइवर मिले तो हम ड्राइव आउट हो गए इंडिया से बाहर, I mean <laughs> Taiwan गए हुए थे, तुम इतना सारा मसाला दिखाया चैनल पे। And finally we have 5060 with us. और हाँ भाई कंपेयर करेंगे इसको RTX 4060 से, क्योंकि हाय रे ये भी एट जीबी वी रैम के साथ है, ये भी एट जीबी वी रैम के साथ है, उसमें कोई भी बढ़ोतरी नहीं हुई है, लेकिन Performance में बढ़ोतरी हुई है। और प्राइस भाई साहब, प्राइसिंग के अंदर आपको स्वाद आ जाएगा। तो जिन्होंने 4060 की पीसी बिल्ड कर ली है उनके दिल थोड़े से छोटे हो सकते हैं, एंड जो नई पीसी बिल्ड करने वाले हैं वही अपना 70, 80, 90,000 वाले बजट में, जिसमें पहले हम 4060 बहुत ज्यादा लगा रहे थे, अब 5060 लगाएंगे, उनको थोड़ा सा मजा आने वाला है। तो हमारे पास जो RTX 5060 है वो है MSI का गेमिंग ओसी, एंड इसकी प्राइसिंग 36,990, और इसी का एक शैडो 2X करके भी है जिसकी प्राइसिंग 32,990 है। और भी अदर ब्रांड्स में अगर आप देखोगे तो आपको 30,000 तक भी मिल सकता है। एंड जो RTX 4060 है जो कि अभी मार्केट में बिल्कुल नहीं मिल रहा, बिल्कुल ऐसे गायब हो चुका है, कुछ सिस्टम इंटीग्रेटर्स के पास मिल जाएगा। एंड इसकी भी प्राइसिंग 28 टू 30,000 ही थी लास्ट। और AMD में मार्केट में फुल तहलका मचा रहा है, 9060 XT 8GB launch हुआ है अभी, उसकी प्राइसिंग भी 32-35,000 के आसपास ही है। इस वीडियो में उसकी बात नहीं करेंगे, वो मंगवा रखा है तो कंपैरिजन लाऊंगा इसके साथ, टेंशन मत लेना, पता लग जाएगा आपको कौन सा लेना चाहिए, किस काम के लिए कौन सा लेना चाहिए। एंड ये जो 4060 है ये हमने मॉडेक्स कंप्यूटर से मंगवाया क्योंकि हमारे को प्राइसिंग बहुत अच्छी मिल गई थी। आप भी अपने लिए अगर पीसी बिल्ड कराने की सोच रहे हो या अपने पीसी बिल्ड को अपग्रेड करने के लिए कोई कंपोनेंट्स देख रहे हो तो आप इनकी वेबसाइट चेकआउट कर सकते हो। वैसे हमने इनका स्टोर विजिट भी कर रखा है, वो वाली वीडियो भी देख लेना, इंपॉर्टेंट डिटेल्स होंगे मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और बात कर लेते हैं इस वाले 5060 के बारे में। ये हमारा डुअल फैन सेटअप के साथ आता है, जिसको हम ऐसे बोल रहे हैं ट्विन फ्रॉजर 10, यानी कि ठंडक का माहौल मेंटेन रहेगा। बाकी जीपीयू के टेम्परेचर्स आपको गेमिंग वगैरह में दिखी जाएंगे। और 7 फैन ब्लेड्स हमारे को मिलेंगे for better air flow and minimum noise. Metal back plate हमारे को मिलेगी विद एयर फ्लो वेंट्स, जिससे कूलिंग बढ़िया रहेगी। एंड अगर टेक्निकली कंपेयर करते हैं 4060 8GB से, तो आपके सामने चार्ट आ रहा होगा, यहाँ पे कूडा कोर्स में 25% इंप्रूवमेंट है, आरटी कोर्स हमारे को ज्यादा मिल रहे हैं, टेंसर कोर्स भी अच्छे खासे हो गए हैं। सैडली वीरा हमारी एटी जीबी है। वैसे मेरी एक्सपेक्टेशंस थी कि अब एटलीस्ट ट्वेल्व जीबी तक तो ले जाएं जो बजट कार्ड शुरू होते हैं, ये आठ जीबी में अटके में अभी भी। <laughs> उसके अलावा मेमोरी बैंडविड्थ भी हमारी अच्छी खासी इंक्रीज हो गई है। जितनी ज्यादा मेमोरी बैंडविड्थ होती है ना, उतना ज्यादा फास्ट डेटा ट्रांसफर होता है, मतलब हमारे जीपीयू जितना फास्ट डेटा प्रोसेस कर पाएगा उतने ही मैथमेटिकल कैलकुलेशन वो ज्यादा कर पाएगा। फॉर एग्जांपल रेंडरिंग हो गई, एआई टास्क हो गए, एंड एआई में ही बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट है, क्योंकि पहले हमारी 242 एआई टॉप्स की पावर थी, अब 614 हो गई है। बाकी आपको एआई वाले बेंचमार्क में भी दिखाऊंगा कितना बड़ा डिफरेंस आ रहा है। और पावर कंजम्पशन में ज्यादा बड़ा जंप नहीं है, 4060 115 वॉट तक जा रहा था, ये 145 वॉट तक जाएगा। बाकी डायनामिक बूस्ट लगा के थोड़ा बहुत ऊपर जा सकता है। रिकमेंडेड पावर सप्लाई 550 वॉट ही है, मतलब जिस टाइप का आप पीसी बिल्ड करोगे। और जो हमारी Test Bench है उसमें प्रोसेसर यूज कर रहे हैं AMD Ryzen 7 9800 X3D। भाई कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, गेमिंग वेमिंग टेस्ट करेंगे। यहाँ पे एकदम फुल पोटेंशियल हमारे को देखना है। ये रिव्यू है, ये पीसी बिल्ड नहीं है, पीसी बिल्ड अलग से आएगी अकॉर्डिंग टू प्राइस पॉइंट। उसके अलावा जो मदरबोर्ड है वो भी flagship MSI X870 carbon WiFi, 64 GB हम रैम रख रहे हैं यहाँ पे, 32 32 जीबी की दो sticks, 6000 mega transfer per second speed के साथ MSI core liquid E360 black AIO हमने यूज किया है और 1200 वॉट की पावर सप्लाई ये हमारी Test Bench में लगी हुई थी। मैंने कहा क्या ही करना चेंज करके, नीड नहीं है इस केस में, बट कोई दिक्कत नहीं, मेरी मर्जी भाई साहब। अब जरा Performance में नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले बेंचमार्क, यहाँ पे बीएमडब्ल्यू का रेंडर टेस्ट देख सकते हो, 5060 में 19 सेकंड्स लगे, 4060 में 21 सेकंड्स लगे, 2 सेकंड्स का डिफरेंस है, लेकिन वो होता ना जितना बड़ा प्रोजेक्ट होगा यही डिफरेंस आपका ज्यादा भी हो जाएगा। 5060 इज ऑब्वियसली बेटर। उसके बाद गीकबेंच 6 का open CL score 17% better performance 5060 निकाल के दे रहा है। देन एआई की Performance के लिए AI image generation on different models, जिसके अंदर ऑब्वियसली 5060 अच्छा खासा बेटर परफॉर्म कर रहा है, वीडियो पॉज करके देख सकते हो। देन उसके अलावा टेक्स्ट जनरेशन भी हमने देखी, जिसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स हैं एंड इसके अंदर भी 5060 भाई एवरेज 30 टू 35% बेटर परफॉर्म कर रहा है। देन हमने ब्लेंडर टेस्ट किया, 19% के आसपास का बम मिला हमारे को। और मैंने प्रोडक्टिविटी वाले बेंचमार्क भी रखने की सोच रहा था, जैसे प्रीमियर प्रो, आफ्टर इफेक्ट्स वगैरह होता है ना, जो प्यूजेट बेंच होता है हमारा, लेकिन इस केस में मैंने रखा बिकॉज ये रिव्यू है और हमारी जो Test Bench है ना वो बहुत फ्लैगशिप वाली है, तो आप ऑब्वियसली 9800 X3D के साथ तो 5060 नहीं लगाओगे, इतना महंगा मदरबोर्ड नहीं लगाओगे, सेंस नहीं बनता ना, बजट के अकॉर्डिंग होती है। तो मैं आपको वो सारे टेस्ट ना पीसी बिल्ड में दिखा दूंगा। पीसी बिल्ड भी जल्द 5060 की आने वाली है। एंड Performance वाइज अगर बात करते हैं तो जिस प्राइसिंग में 5060 है और जैसी ये Performance बम्प लेके आ रहा है, तो डेफिनेटली अब आपको 4060 के लिए जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, अगर आप एनवीडिया के लिए ही जाना चाहते हो। बाकी AMD 9060 XT के साथ मामला क्या रहने वाला है उसकी भिड़ंत हम जल्दी करवाने वाले हैं। And mainly graphic card gaming performance देखोगे, देखते हैं कितना एफपीएस का जंप मिलता है और मल्टी फ्रेम जनरेशन का लॉलीपॉप कैसा है। <laughs> तो गेम टेस्ट पे नजर मारो, फिर Conclusion. तो जैसे कि हमारा 1080p वाला कार्ड है, यहाँ पे सारे गेम्स हमने 1080p पे टेस्ट किए हैं, जिसमें सबसे पहले हमारा हॉगवर्ट्स लेगेसी है। डीएलएसएस यहाँ पे हमने ऑफ रखा है, लेकिन रे ट्रेसिंग को अल्ट्रा पे रखा है एंड डेफिनेटली 4060 से बहुत बेटर फ्रेम निकाल के दे रहा है। 1% लोज में इतना डिफरेंस नहीं है, बट मैक्सिमम एफपीएस अगर आप देखोगे तो 5060 ज्यादा पुश कर पाया। उसी के बाद हमने फ्रेम जनरेशन लगा दिया। फ्रेम जनरेशन लगने के बाद भी हमारा 10 20 30 एफपीएस 5060 में बेटर पुश हो पा रहे थे। फिर आ जाता है हमारा हेलब्लेड, यहाँ पे हाई सेटिंग्स है, फ्रेम जनरेशन वगैरह हमने ऑफ रखी है और इसके अंदर भी आप देख सकते हो 10 टू 15 एफपीएस 5060 बेटर पुश कर पा रहा है 4060 के कंपैरिजन में। फिर उसी के अंदर अगर हम फ्रेम जनरेशन भी लगा देते हैं तो भी यहाँ पे हमारे को 20 टू 30 एवरेज एफपीएस ज्यादा मिल रहे हैं 5060 के अंदर, और जो 1% लोज भी हैं वो भी 5060 के काफी ज्यादा अच्छे हैं कंपेयर टू 4060। एंड यहीं पे फिर हमने the last of us 2 test किया, इसके अंदर भी हमारे को 20 टू 30 एफपीएस ज्यादा मिल रहे हैं एंड 1% लोज में देख रहा था 4060 के बड़े भयंकर वाले थे एंड इवन जो मैक्स एफपीएस भी है वो 5060 के ज्यादा है। एंड उसी के अंदर जैसे हमने फ्रेम जनरेशन को लगाया तो यहाँ पे Performance दोनों जीपीयू ऑलमोस्ट सेम दे रहे थे इस केस में। और ये वाली जो फ्रेम जनरेशन है ये 2x वाली फ्रेम जनरेशन है, मल्टी फ्रेम जनरेशन की Performance मैं आपको भी आगे दिखाता हूँ। उसके बाद असासिन्स क्रीड शैडोज, जो कि भाई साहब बहुत ही डिमांडिंग गेम है, अल्ट्रा हाई पे कर दिया हमने, रे ट्रेसिंग भी वेरी हाई पे कर दिया, दोनों ग्राफिक कार्ड कह रहे हैं भैया हम तो बिल्कुल भाई भाई हैं, मतलब ऑलमोस्ट सेम Performance है। 5060 में 5-7 एफपीएस थोड़े से एक्स्ट्रा मिल रहे हैं किसी किसी केस में। एंड उसी के बाद जैसे मैंने फ्रेम जनरेशन को लगाया तो 4060 बेटर परफॉर्म कर रहा था भाई यहाँ पे। एंड ये चीज टाइम ठीक भी हो जाएगी क्योंकि जितने अनस्टेबल अपडेट्स 50 सीरीज के साथ आ रहे हैं ऐसा पहले कभी नहीं हुआ एनवीडिया के साथ। <laughs> एंड उसके बाद एलन वेक 2 हाई सेटिंग्स, यहाँ पे हमारे को रॉ Performance में 10 टू 15 एफपीएस।
का डिफरेंस मिल रहा था। उसके बाद हमने फ्रेम जनरेशन को क्वालिटी पे लगाया, उसके अंदर भी हमारा 20 टू 30 एफपीएस का डिफरेंस निकल गया। रे ट्रेसिंग अभी यहाँ पे हमने ऑफ रखी हुई थी एंड वहीं पे अगर रे ट्रेसिंग को अल्ट्रा करते तो अभी भी दोनों ग्राफिक कार्ड कह रहे भैया हमारी सांस फूल गई। क्यों? क्योंकि एट जीबी वी रैम है और वॉटेज पुश भी ऑलमोस्ट सेम सही है, तो आप समझ सकते हो ये रॉ है। लेकिन वहीं पर अगर फ्रेम जनरेशन लगा दोगे तो आप मक्खन सिक्सटी एफपीएस का गेम प्ले ले सकते हो और फोर्टी सिक्सटी फिफ्टी सिक्सटी में ना पांच सात दस एफपीएस का ही डिफरेंस आ रहा था। फिर आ जाता है साइबर पंक, ये ओल्ड टाइटल है, इसके अंदर हमारे को ज्यादा डिफरेंस मिल रहा था। अल्ट्रा सेटिंग्स में आप देख सकते हो लगभग थर्टी फोर्टी एफपीएस का डिफरेंस आ रहा है रॉ परफॉर्मेंस पे। एंड वहीं पे फ्रेम जनरेशन अगर लगाते हैं उसके अंदर भी अप्रोक्सीमेटली 50 फ्रेम्स का डिफरेंस आ रहा था। और वहीं पे जैसे हमने रे ट्रेसिंग अल्ट्रा लगाई तो चीजें ज्यादा डिफरेंट रही नहीं, वही 10 से 15 एफपीएस का डिफरेंस था, but obviously 50 60 is performing better. और रे ट्रेसिंग अल्ट्रा के साथ अगर फ्रेम जनरेशन का तड़का भी लगा दिया जाए तो 20 टू 30 एफपीएस आपको 50 60 में बेटर मिल जाएंगे। फिर आ जाता है अनरियल इंजन 5 का तड़का, यानी कि ब्लैक मिथ वुकोंग सिनेमैटिक सेटिंग्स है, यहाँ पे रॉ परफॉर्मेंस है एंड 8 से 10 एफपीएस का डिफरेंस हमारे को मिल रहा है दोनों कार्ड्स के अंदर। उसी के अंदर अगर आप फ्रेम जनरेशन लगा देते हो तो भी यहाँ पे पांच सात एफपीएस का डिफरेंस मिलता है। एंड वहीं पे रे ट्रेसिंग को भी अगर वेरी हाई पे सेट कर देते हैं तो यहाँ पे 50 60 आपको इतना कोई ज्यादा पुश नहीं दे पाएगा, दो चार एफपीएस एक्स्ट्रा, लेकिन वही है प्लेबल फ्रेम रेट नहीं मिल रहे। एंड वहीं पे जैसे मैंने फ्रेम जनरेशन लगाई ना भाई, पता नहीं क्या हुआ, 40 60 कह रहा भैया मैं बढ़िया गेम खिलवा दूंगा आपको, 50 60 नहीं खिलवा पा रहा। तो यहाँ पे ड्राइवर अपडेट्स वगैरह के थ्रू ये चीज फ्यूचर में शायद फिक्स हो सकती है। और 1080p में तो ये कार्ड्स ऑब्वियसली बढ़िया परफॉर्म कर ही जाते हैं, जैसे कि आपने देख लिया। 1440p में कैसा करेंगे, तो यहाँ पे 1440p में हमने सबसे पहले एलन वेक 2 टेस्ट किया, ये जीपीयू इंटेंसिव गेम है ऑब्वियसली, एंड 1440p में भी 50 60 बेटर परफॉर्म कर पा रहा था, 10 to 15 FPS extra on raw performance. उसके बाद फ्रेम जनरेशन लगाने के बाद हमारे को 15 टू 20 एफपीएस एक्स्ट्रा मिल रहे हैं यहाँ पे 50 60 के अंदर। एंड वहीं पे जब हमने रे ट्रेसिंग को अल्ट्रा पे करा रॉ परफॉर्मेंस में, ऑब्वियसली 50 60 भी इतने अच्छे फ्रेम नहीं दे रहा, 9 10 एफपीएस ही दे रहा था, लेकिन 40 60 में ना गेम अटक ही गई थी। उन्होंने कहा था भैया नहीं, मेरी सांसें रुक गई है, मेरा मुंह तो निकल गई भैया। एंड उसके बाद हमने रे ट्रेसिंग अल्ट्रा पे डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन लगाया तो यहाँ पे दोनों में ऑलमोस्ट सेम से एफपीएस मिल रहे थे। ये 2x वाला फ्रेम जनरेशन है। और यहीं पे आता है फिर मल्टी फ्रेम जनरेशन, यानी कि 3x एंड 4x, जो हमारे को सिर्फ 50 सीरीज के कार्ड में मिलता है, इसलिए 50 60 का गेम प्ले है लेफ्ट और राइट में दोनों में। एंड 3x में 50 55 एफपीएस खींच गया ये रे ट्रेसिंग अल्ट्रा पे हाई सेटिंग्स पे, और वहीं पे 4x अगर करेंगे तो 60 65 एफपीएस तक घसीट गया। लेकिन इसके अंदर विजुअल लॉस आता है, जो मैं पिछले 50 सीरीज के जितने ग्राफिक्स कार्ड रिव्यू करे सब में मैंने आपको बताया था। वैसे वो विजुअल लॉस क्या है अभी आगे दिखाता हूं आपको। उसके बाद हॉगवर्ट्स लेगेसी टेस्ट किया हमने, अल्ट्रा रे ट्रेसिंग भी अल्ट्रा पे रखी, रॉ परफॉर्मेंस यहाँ पे 50 60 5 एफपीएस एक्स्ट्रा दे पा रहा था, बट ऑब्वियसली दोनों में ही प्लेबल नहीं है मामला। और डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन जैसे इसके अंदर हमने लगाया तो यहाँ पे हमारे को वही स्टेबल 60 एफपीएस आ गए थे, दोनों कार्ड में ऑलमोस्ट सेम ही परफॉर्मेंस मिल रही थी 1440p में। लेकिन यहीं पे इसी गेम के अंदर हमारे को मल्टी फ्रेम जनरेशन का सपोर्ट मिलता है, तो 3x एंड 4x लगाने के बाद भी इतना कोई खास डिफरेंस नहीं आया, यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम ही फ्रेम मिल रहे थे, बल्कि कुछ केसेस में तो भाई कम। तो यहाँ पे एक चीज मैंने नोटिस करी कि जो मल्टी फ्रेम जनरेशन है ना वो ज्यादा वी रैम भी कंज्यूम करता है, और यहाँ पे एट जीबी कंस्ट्रेंट्स हैं, तो ये कह रहा है कि भैया सॉरी। उसके बाद हेलब्लेड 2 यहाँ पे हाई सेटिंग्स पे रखा हमने एंड 1440p में दोनों ही हमारे 28 30 एफपीएस निकाल के दे पा रहे थे। एंड वहीं पे अगर हम फ्रेम जनरेशन 2x लगाते हैं तो 5060 बेटर परफॉर्म कर रहा था, लाइक 10 टू 20 एफपीएस कहीं कहीं जगह एक्स्ट्रा मिल रहे थे, कहीं कहीं जगह ऑलमोस्ट सेम भी हो रहे थे। एंड वहीं पे इसी के अंदर फ्रेम जनरेशन भी हमारे को मिलता है और 3x एंड 4x में आप डिफरेंस देख सकते हो। इस गेम के अंदर भाई तगड़ा पुश मारा इसने फ्रेम जनरेशन के अंदर। तो यहाँ पे जो मल्टी फ्रेम जनरेशन की परफॉर्मेंस है ये भी टाइमली इंप्रूव कर सकती है अकॉर्डिंग टू अपडेट्स। हो सकता है हॉगवर्ट्स लेगेसी में भी हमारे को ज्यादा फ्रेम रेट मिल जाए बाद में। और जो मल्टी फ्रेम जनरेशन के साथ विजुअल लॉस हमारे को मिलता है, आप यहाँ पे हेलब्लेड 2 के फुटेज देख सकते हो, हमने स्लो करके लगाई है। यहाँ पे जितनी भी फास्ट मूवमेंट है, जहां पे फ्रेम जनरेट हो रहे हैं, एआई जनरेटेड फ्रेम्स ऐड हो रहे हैं, वहां पे कुछ इस तरीके का ब्लैक ब्लैक टेक्सचर दिखता है, जो ऑब्वियसली अगर आप नोटिस करोगे, एक बार नजर पड़ेगी तो आपका गेमिंग एक्सपीरियंस खराब करेगा। लेकिन वही बात है, अगर आपको ज्यादा एफपीएस का एकदम चस्का है तो आप उस चीज को कुछ टाइम बाद एंजॉय करते करते इग्नोर भी कर सकते हो, लेकिन बीच बीच में नजर पड़ेगी। एंड ये टाइमली फिक्स हो भी सकता है अपडेट्स वगैरह के थ्रू, हो सकता है ना भी हो। एंड अगर गेमिंग परफॉर्मेंस को कंक्लूड करते हैं तो ऑब्वियसली 5060 यहाँ पे 20 टू 30% बेटर परफॉर्म कर रहा है 4060 से। कुछ गेम्स में हाँ, कुछ गेम्स में सिमिलर, बाकी वो आपकी सेटिंग्स पे, रेजोल्यूशन में बहुत सारी चीजों में डिफर करेगा। एंड यहीं पे कंक्लूड कर लेते हैं, अगर आप करंट जनरेशन में एक बजट पीसी बिल्ड कर रहे हो, मतलब इतना बजट जो सेवेंटी एटी थाउजेंड वाला हो, तो डेफिनेटली आप 4060 को स्किप करके 5060 के लिए जा सकते हो। लेकिन यहां पे कैच है, अगर आपको सेकंड हैंड मार्केट में 4060 सस्ता मिल जाए, 20,000 के आसपास मान लो इसका रेट आ जाए, क्योंकि ऑब्वियसली थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड का तो 5060 मिल रहा है, तो ये तो सस्ते में धक्के खाएगा ही मार्केट में, तो वहां पे ये भी वैल्यू फॉर मनी हो सकता है, बिकॉज इसकी परफॉर्मेंस आज भी आपने देख ली 5060 के कंपैरिजन में इतनी भी गई गुजरी नहीं है। बाकी हाँ, जो कड़वा सच है मल्टी फ्रेम जनरेशन वो हमारे को आने वाले और गेम्स में मिलेगा एंड सिर्फ और सिर्फ 50 सीरीज ही उसको सपोर्ट करेगी, तो वो चीज का फायदा आपको 50 सीरीज में मिलेगा। अगर आपको इतने सौ सौ एफपीएस और इतने ज्यादा एफपीएस की नीड है और वहां पे वो विजुअल लॉस वाली चीज है, वो तो देखो रहने वाली है, वो आप डिसाइड कर लेना। बाकी एएमडी का मेजरली जो कंपेटिटर है 9060 XT, जो हमारा थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास 5060 के साथ कहां स्टैंड करने वाला है उसका कंपैरिजन जल्द लेके आते हैं। और भी तुम्हारे माइंड में कोई सवाल है, कोई और कंपैरिजन है, कुछ है, कमेंट सेक्शन में डालो, लाने की पूरी पूरी कोशिश की जाती है। एंड अगर ऐसे ही कंटेंट पसंद आता सब्सक्राइब कर दो, ये वीडियो पसंद आई तो लाइक मार दो, बेल आइकन पे ऑल भी देख लो अगर हो जाए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए, बाय।